Animal actress Tripti Dimri to star in Aashiqui 3 opposite to Kartik Aaryan, Mukesh Bhatt calls rumours rubbish. Animal film सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई है। संदीप रेड्डी वांगा द्वारा निर्देशित इस फिल्म में रणबीर कपूर मुख्य भूमिका में हैं और बॉबी देओल विलन की भूमिका में हैं। बहुत से लोगों ने फिल्म की आलोचना की, लेकिन बॉक्स ऑफिस नंबरों से पता चला कि दर्शकों को एक्शन से भरपूर ड्रामा पसंद आया। एनिमल ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर 850 करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई की। खैर, मुख्य किरदारों के अलावा Tripti Dimri भी फिल्म में चमकी। रणबीर कपूर के साथ उनके सीन सोशल मीडिया पर वायरल हो गए और वह नेशनल क्रश बन गई। सफलता के बाद रिपोर्ट से पता चलता है कि Tripti Dimri को Aashiqui 3 में मुख्य भूमिका के लिए साइन किया गया है। अफवाहें सुनी जा रही थी कि रणबीर कपूर के बाद Tripti Dimri Aashiqui 3 में Kartik Aaryan के साथ स्क्रीन स्पेस साझा करेगी। उनके मेल लीड एक्टर के बारे में बताया गया है, लेकिन फीमेल लीड एक्टर के बारे में कोई भी विवरण नहीं किया गया है। हालांकि अब मुकेश भट्ट ने खुलासा किया है कि अफवाहें सिर्फ अफवाहें हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार मुकेश भट्ट ने Tripti Dimri के दावों पर स्टेटमेंट जाहिर किया है। उन्होंने उसे बकवास कहा। उन्होंने कहा कि वह अभिनेत्री से मिले नहीं हैं और Aashiqui 3 के लिए कास्टिंग तब तक नहीं होगी जब तक फिल्म की स्क्रिप्ट और संगीत तैयार नहीं हो जाता।